टेंसेस की सीरीज में आज हमारा फ्यूचर का सिंपल टेंस है। सबसे पहले बात करते हैं इसकी पहचान की। तो इसकी पहचान ये होती है कि इसके सेंटेंसेस के लास्ट में, हिंदी की अगर हम बात करें तो इसके हिंदी के सेंटेंसेस में लास्ट में गा, गी या गे आता है। जैसे वह कल दिल्ली जाएगा, वह कल बाजार जाएगा, वह कल खाना खाएगा। तो इन सभी सेंटेंसेस में आप देख रहे होंगे गा, गे या गी का यूज हो रहा है। तो इस तरह के सेंटेंसेस को हम मानते हैं फ्यूचर का सिंपल। अब बात करें अगर एग्जाम की, तो एग्जाम में आपको कुछ वर्ड्स है, कुछ वर्ड्स के थ्रू आपको समझना है कि फ्यूचर का सिंपल सेंटेंस यहां पर यूज होगा या फिर नहीं होगा। और correct form of the verb जो आपकी आती है वो भी आपको इन्हीं के थ्रू फिल करनी है। यानी कि आइडेंटिफिकेशन की बात करें या एडवर्बियल्स की बात करें तो देखिए क्या क्या होती है। टुमारो शब्द आपका इस टेंस में फॉल करता है। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट के साथ next day, next year, next month या नेक्स्ट वीक यहां पर आ सकता है। In a few days, coming day, in future, the following day भी आपको देखने को मिल सकता है। जब भी ये वर्ड आपके एग्जाम में आएंगे तो आपको समझ जाना है कि वो सेंटेंस किस टेंस का है, फ्यूचर के सिंपल का है। क्लियर है बात? फ्यूचर के सिंपल टेंस का वो सेंटेंस है। अब यहां पर बात करें हेल्पिंग वर्ब की, तो इस टेंस की दो हेल्पिंग वर्ब हमें देखने को मिलती हैं। एक होती है विल और एक होती है शैल। विल और शैल, विल और जो शैल है वो एक मॉडल वर्ब भी होती है। आपको मैंने मॉडल में ये चीज बताई थी। अब दूसरी चीज क्या ध्यान रखनी है यहां पर, ये मॉडल वर्ब है तो आपको एकदम से क्लिक हो जाएगा कि मॉडल वर्ब के साथ हमेशा कौन सी फॉर्म आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो ये भी एक तरह से मॉडल वर्ब है, तो इसीलिए हम फ्यूचर के सिंपल टेंस के अंदर कौन सी वर्ब यूज करते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। बहुत ईजी टेंस है, है ना। अब बात करें किसके साथ Shall Use होता है और किसके साथ will use होता है, इसको लेकर बहुत सारा कंफ्यूजन बना रहता है। हालांकि मैंने ये बात मॉडल्स के अंदर पूरी तरह से क्लियर की हुई है, फिर भी मैं आपको यहां पर फिर से ये चीज बता देता हूं। देखिए यहां पर आई और वी, आई और वी के साथ Shall Use होता है और बाकी के जितने भी हमारे सब्जेक्ट बचते हैं, चाहे वो ही हो, चाहे शी हो, चाहे किसी का नेम हो, चाहे दो नेम हो, चाहे तीन नेम हो, या फिर किसी चीज का नाम हो, तो सभी के साथ क्या यूज होता है, will use होता है। अब यहां पर कई बार आपने सुना होगा कि आई के साथ विल भी यूज हो जाता है और वी के साथ भी यहां पर will use हो जाता है, लेकिन वो कब होता है, जब वो मॉडल की तरह काम करता है। और मॉडल क्या दिखाते हैं, किसी चीज की अवस्था को दिखाते हैं, स्थिति को दिखाते हैं, या फिर किसी चीज के मूड को दिखाते हैं, किसी चीज के भाव को दिखाते हैं। अब कौन-कौन से भाव होते हैं जब ये चीज चेंज हो जाती है, यानी कि डिटर्मिनेशन का भाव हो या प्रॉमिस का भाव हो। डिटर्मिनेशन का मतलब दृढ़ संकल्प का भाव हो या प्रॉमिस वचन का भाव हो, अश्योरेंस यानी कि सुनिश्चितता का भाव हो, ऑर्डर देने का भाव हो, किसी को आज्ञा देने का भाव हो, या वार्निंग यानी कि चेतावनी देने का भाव हो, तब हम क्या करते हैं, the use of will shall interchanges, यानी कि in case of determination, promise, assurance, order या वार्निंग।
ये जो पांच केस हैं, इन केसेस के अंदर इनका यूज क्या हो जाता है, इंटरचेंज हो जाता है। यानी कि जहां पर हम नॉर्मल कंडीशन में तो क्या करते हैं, आई और वी के साथ Shall Use करते हैं, लेकिन जब इस तरह की कंडीशन बनेगी वो सेंटेंसेस के थ्रू आपको और ज्यादा अच्छे से क्लियर हो पाएगी। अभी हम एग्जांपल्स लेंगे तब आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, बिल्कुल टेंशन लेने की बात नहीं है। तो जहां जहां पर हम आई और वी के साथ Shall Use करते हैं वहां पर यहां क्या यूज होता है, आई और वी के साथ Will Use होता है इस वाले केस के अंदर, ठीक है। कौन कौन से केस है, प्रॉमिस, अश्योरेंस, ऑर्डर, वार्निंग और डिटर्मिनेशन। तो तब हम आई और वी के साथ क्या यूज करते हैं, विल, और बाकी सबके साथ क्या यूज करते हैं उस टाइम पर, शैल, ठीक है। क्लियर हो गई बात। अब चलिए किस तरह के सेंटेंसेस, यहां देखिए पहला हमारा सिंपल सेंटेंस है। मैंने ये सारे सेंटेंसेस की जो बात है कि कब क्वेश्चन मार्क आता है, किस तरह से सेंटेंसेस बनते हैं, वो पार्ट नंबर वन में की हुई है, टू में भी की हुई है, पिछले जितने भी हमारे टेंसेस निकले हैं सब में की है। अब यहां पर हम थोड़ा सा फास्ट चल रहे हैं। तो यहां देखिए सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के साथ Will Shall और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट, ये हमारा सिंपल सेंटेंस का स्ट्रक्चर हो गया। नेगेटिव की बात करें तो subject, Will Shall, not, verb की फर्स्ट फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट। इंटेरोगेटिव की अगर हम बात करें तो दो टाइप के इंटेरोगेटिव हमारे बनते हैं। तो पहला हमारा क्या बनता है, जो कि हमारा क्या से चालू होता है, तो इसमें हम आगे किसे लेके आएंगे, विल और शैल को। तो Will Shall, subject, verb की first form, object plus question mark, यानी कि क्वेश्चन कर रहा है। यहां पर डब्ल्यू एच वर्ड से जब शुरू होगा सेंटेंस तब हम डब्ल्यू एच वर्ड को आगे रखेंगे, Will Shall, subject, verb की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट और फिर क्वेश्चन मार्क। इस तरह का सेंटेंस हिंदी में किससे चालू होता है, सब्जेक्ट से चालू होता है। इस सेंटेंस में प्रश्न किया जाता है, दोनों में ही क्या होता है, प्रश्न होता है। और जब प्रश्न भी किया जाए और नकारात्मक बात भी की जाए, यानी कि नहीं भी बोला जाए, तो हम उस सेंटेंस को कहते हैं इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस। तो इसे कैसे बनाते हैं, विल और शैल और फिर सब्जेक्ट और फिर नॉट। ये देखिए नॉट यहां पर है, ठीक है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट और फिर क्वेश्चन मार्क। इसी तरह से अगर ये सेंटेंस क्या से चालू होगा तब तो हम ऐसे बना लेंगे, अगर ये सेंटेंस सब्जेक्ट से चालू होगा तो हम इसे ऐसे बना लेंगे। देखिए डब्ल्यू एच वर्ड को ले आएंगे आगे, फिर विल और शैल, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट और फिर क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ देखिए कुछ सेंटेंसेस का हिंदी से इंग्लिश बनाते हैं जिससे आपको और ज्यादा क्लैरिटी आ जाएगी। मैं कल मुंबई जाऊंगा, तो यहाँ कोई प्रॉमिस नहीं है, यहाँ कोई अश्योरेंस नहीं है, यहाँ कोई डिटर्मिनेशन नहीं है, एक सिंपल सेंटेंस है। तो इसीलिए हम यहाँ पर आई और वी के साथ क्या लेंगे, यहाँ पर शैल का यूज करेंगे। तो यहाँ क्या है, हमारा सब्जेक्ट I है, तो इसलिए हमने क्या यूज लिया है, shall. I shall go to Mumbai tomorrow, यानी कि मैं कल मुंबई जाऊंगा। वह अगले सोमवार को यहां नहीं आएगी, ठीक है। अब यहां पर भी कोई अश्योरेंस नहीं दिख रहा, यानी कि सेंटेंस फ्यूचर के सिंपल का है, यहां मॉडल का सेंटेंस नहीं है। देखिए यहां पर आई के साथ विल आएगा कब, जब वो मॉडल होगा, और अगर वो मॉडल नहीं है और फ्यूचर है तो क्या आएगा, आई के साथ यहां पर शैल आएगा। तो यहां देखिए, तो यहां शी है हमारा सब्जेक्ट, तो शी के साथ भी यहां क्या केस होगा, यहां पर शी के साथ अब आएगा विल। अगर ये मॉडल होता तो शी के साथ आ जाता यहां पर शैल।
लेकिन यहाँ देखिए विल आया है तो she will not come here on next Monday, यानी कि वो अगले सोमवार को यहाँ नहीं आएगी। क्या वे अगले साल ताजमहल जाएंगे? तो ये हमारा सेंटेंस हो गया इंटेरोगेटिव, ठीक है, ये हमारा सेंटेंस इंटेरोगेटिव हो गया। क्या से चालू हो रहा है? जब हमारा सेंटेंस क्या से चालू होता है तो इंग्लिश के अंदर हेल्पिंग वर्ब से चालू होता है, और हमें पता है कि फ्यूचर की हेल्पिंग वर्ब क्या है, विल और शैल है। और हमारा सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर, वे, यानी कि दे, और दे के लिए हम क्या लगाएंगे, दे के लिए हम लगाएंगे विल, क्योंकि सभी सब्जेक्ट के साथ हम क्या लगाते हैं यहाँ पर, विल लगाते हैं, सिर्फ आई और वी को छोड़कर, आई और वी के साथ शैल। तो will they visit the Taj Mahal next year, Taj Mahal से पहले आर्टिकल दी का यूज किया जाता है। ये चीज आपको आर्टिकल के वीडियो में कंप्लीट बताई हुई है। वह आने वाले दिनों में स्कूल क्यों नहीं जाएगी? अब ये फिर से आ गया, क्या आ गया हमारे पास, क्वेश्चन मार्क, और क्यों भी आ रहा है और नहीं भी आ रहा है, यानी कि डब्ल्यू एच वर्ड से चालू होता हुआ क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन को हम कहेंगे इंटेरोगेटिव नेगेटिव। देखते हैं, why will she not go to school the coming days, यानी कि आने वाले दिनों में, ये आने वाले दिनों के लिए हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कमिंग डेज, ठीक है। तो why will she not, ठीक है, अभी हमने स्ट्रक्चर देखा था, तो वाई हमारा स्टार्टिंग में आ गया क्यों के लिए, और फिर विल आ गया, फिर शी आ गया, और फिर नॉट आ गया। Why will she not go to school the coming days. अगर आप मेरे पुराने वीडियोस को फॉलो करते हुए आ रहे हैं तो आपको सारी चीज़ें बहुत ईजी लग रही होंगी। अगर आपने अभी तक पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो पुराने वीडियोस देख लीजिए, ये सारी चीज़ें, ये सारे कंसेप्ट आपको ईजीली समझ में आ जाएंगे। अब देखिए दो एग्जाम्पल जहां पर कि हम आई और वी के साथ विल का यूज करेंगे, ठीक है। देखिए कैसे, leave this house immediately otherwise we will beat you black and blue. ये ब्लैक एंड ब्लू का मतलब होता है बुरी तरह से पीटना, और यहां पर वी के साथ विल आ रहा है, शैल नहीं आ रहा। क्यों? क्योंकि यहां पर वार्निंग दी जा रही है। ये देखिए ये सेंटेंस में लीव this house immediately, यानी कि इस हाउस को, इस घर को जल्दी से खाली कर दो, अदरवाइज नहीं तो हम तुम्हें बहुत बुरा मारेंगे। तो ब्लैक एंड ब्लू होता है बहुत बुरी तरह से किसी की पिटाई करना, ठीक है। अगला हो गया I promise I will not repeat this mistake in future. अब देखिए यहां पर भी आई के साथ क्या यूज किया हमने, will use किया। यहां पर हमने वी के साथ क्या यूज किया था, will use किया था। यहां पर देखिए प्रॉमिस की बात आ रही है, यानी कि मैं आपसे वादा करता हूं, मैं आपको प्रॉमिस करता हूं, I will not repeat this mistake in future, कि मैं फ्यूचर के अंदर, भविष्य में इस गलती को नहीं दोहराऊंगा। तो ये हमारा सेंटेंस था। यहां पर हमने आई और वी के साथ Shall Use नहीं किया है, will use किया है। क्यों? क्योंकि यहां पर बात आ रही थी वार्निंग की, या फिर यहां पर बात आ रही थी प्रॉमिस की। क्लियर है? अब देखिए कुछ correct forms of the verb जो कि आपके एग्जामिनेशन में काफी ज्यादा पूछी जाती हैं, और आपके एग्जामिनेशन में पूछने का पैटर्न भी यही होता है। एक वर्ब आपको दी जाती है और सेंटेंस आपको पूछा जाता है। मैंने काफी बार इसे समझाया हुआ है, आपको क्लियरली सारी चीजें पता है कि क्या चीज हम देखते हैं। तो देखिए पूरा सेंटेंस हम पढ़ेंगे, my sister go to Mumbai tomorrow. तो हमारा वर्ड क्या मिल गया, टुमारो। अब हमें ये जैसे ही वर्ड हमें मिल जाता है, एडवर्बियल मिल जाता है, उसके बाद हम देखते हैं कि एडवर्बियल हमें क्या बता के चला गया, टेंस के बारे में बताकर चला गया। जब हमें टेंस का पता लग गया कि कौन सा टेंस है, टुमारो से देख के पता लग रहा है future का simple tense है, तो फ्यूचर का simple tense है। तो अब हम वर्ब किसके अकॉर्डिंग भरेंगे, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो सब्जेक्ट क्या है हमारा, my sister. तो my sister के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या आएगा यहां पर, यहां हम भरेंगे विल। क्यों? क्योंकि बाकी सबके साथ क्या आता है? विल, और आई और वी के साथ आता है शैल। मैं बार बार इस चीज को आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो यहां विल आएगा और गो का फर्स्ट फॉर्म गो ही आएगा, क्योंकि विल और शैल के साथ फर्स्ट फॉर्म आती है। इसी तरह से देखिए दूसरा, the singer sing a song next day. तो नेक्स्ट डे वर्ड आया है, तो नेक्स्ट डे के हिसाब से यहां पर फिर से फ्यूचर का सिंपल हो गया, तो द सिंगर विल सिंग। यहां पर सिंगर फिर से हमारा क्या है? आई और वी हमारा सब्जेक्ट नहीं है। अगर हमारा सब्जेक्ट आई होता या फिर वी होता तो हम Shall Use करते। अगला है she meet me next day, फिर से नेक्स्ट डे आ गया तो यहां क्या आएगा? She will meet, she will meet me next day, यानी कि वो मुझसे अगले दिन यानी कि कल मिलेगी। और इसका, अ, हिंदी मीनिंग क्या था? The singer will sing a song next day, यानी कि सिंगर जो है वो कल एक सॉन्ग गाएगा। और पहले वाले का हिंदी क्या था कि मेरी सिस्टर कल मुंबई जाएगी। The board announce the result next week, यहां पर फिर से क्या आया? नेक्स्ट वीक। अब फिर से हम यहां पर क्या रखेंगे? विल। विल क्यों रखेंगे? क्योंकि बोर्ड क्या है यहां पर? आई या वी में से नहीं है, और अनाउंस का अनाउंस ही आ जाएगा, क्योंकि जो आपको ब्रैकेट में वर्ब दी हुई होती है एक्चुअल में वो फर्स्ट फॉर्म होती है। तो the board will announce the result next week, यानी कि बोर्ड जो है वो अगले हफ्ते रिजल्ट जारी करेगा। अगला सेंटेंस है I go to Delhi coming days, यानी कि मैं आने वाले दिनों में दिल्ली जाऊंगा। तो आई के साथ अब हमारा सब्जेक्ट क्या हो गया यहां पर? आई हो गया। तो आई के साथ यहां पर क्या लगाएंगे हम? शैल का यूज करेंगे। I shall go to Delhi coming days, यानी कि मैं आने वाले दिनों में दिल्ली जाऊंगा। They visit the Taj Mahal next year. अब यहां पर नेक्स्ट ईयर शब्द आया है, नेक्स्ट ईयर से पता चल गया कि फ्यूचर का सिंपल है। तो और दे के साथ हम क्या लगाते हैं? विल। आपको बस यही ध्यान रखना है कि सब्जेक्ट यहां पर क्या है। अगर सब्जेक्ट आई या वी है तो Shall Use कर देना है, और अगर कोई और सब्जेक्ट है तो will use कर देना है। तो दे के साथ विल, तो they will visit the Taj Mahal, यानी कि वो अगले साल कहां जाएंगे? ताजमहल जाएंगे। They send a gift to him, यहां पर देखिए they send a gift to him, और यहां आप लिख लीजिए नेक्स्ट मंथ, कि वो उसे अगले महीने, आपको नेक्स्ट मंथ देख के पता लग जाएगा कि क्या है ये हमारा फ्यूचर का सिंपल है। तो यहां दे के साथ हम क्या यूज करेंगे? विल का यूज करेंगे। They will send a gift to him next month, यानी कि वो अगले महीने उसके लिए एक गिफ्ट भेजेंगे, ठीक है। अगला सेंटेंस देखिए, Dinesh go to college next month. तो यहां नेक्स्ट मंथ आया हमारा कि दिनेश अगले महीने कॉलेज जाएगा, और दिनेश के साथ क्या आएगा यहां पर फिर से? Will. Dinesh will go to college next month. तो उम्मीद करता हूं कि आपको फ्यूचर का सिंपल समझ आ गया होगा। कोई भी आपका डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर दे सकते हैं, और अगर आप चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे पहले के टेंसेस के वीडियो हैं उन सारे वीडियोस को आप देख लीजिए, क्योंकि वो सारे वीडियोस आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। Thanks a lot for watching this video.